क्या कुछ हुआ है पिछले हफ्ते, इस हफ्ते के लिए कौन से अहम ट्रिगर्स हैं, कहाँ नजर रख के चलने की जरूरत है, पूरी डिटेल लेकर मेरे सहयोगी दीपांशु इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं। दीपांशु, गुड मॉर्निंग। कोई बहुत अच्छा हफ्ता तो रहा नहीं है, बहुत भारी स्विंग्स, उसका सामना हमारे मार्केट्स को भी करना पड़ा।
बिल्कुल नहीं, एब्सोल्युटली।
आज भी संकेत अच्छे नहीं है, कमोडिटी मार्केट लेकिन अच्छे मूड में है। बताइए कहाँ नजर रखें?
नजर यूक्रेन और रशिया पर ही रखिए, क्योंकि यही जो तनाव है इसी की वजह से आप देख रहे हैं कि जो वॉलेटिलिटी है पिछले हफ्ते थी, हमें लगा कि शायद सिचुएशन सुधरेगी, पर ऐसा नहीं हुआ। इनफैक्ट अब डर बढ़ रहा है क्योंकि विंटर ओलंपिक्स कल बंद खत्म हो गए थे, तो क्या अब कोई बड़ा एक्शन रूस लेगा या नहीं। पर इस बीच एक दो अच्छी खबरें भी आ रही हैं। एक तो ये चिंता ग्लोबल बाजारों पर हावी है, पर कल शाम व्लादिमीर पुतिन और फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रॉन के बीच बातचीत हुई और उसके बाद ये निकल कर आया है कि दोनों देशों के बीच में बायलैटरल समिट भी होने वाली है इस मुद्दे को लेकर, अगर रशिया यूक्रेन को इन्वेड नहीं करता है तो। थोड़ी ये राहत की एक खबर आपको आती हुई दिख रही है। पर इसके अलावा थ्रू द वीकेंड विवादित क्षेत्रों में जो डॉनबास है, क्राइमिया के क्षेत्र हैं, वहां पर हमने लगातार गोलीबारी की खबरें देखी हैं, कई सारे विजुअल्स आए हैं, दो सिविलियंस की मौत भी हुई है, रशिया कुछ लोगों को वहां से इवैक्यूएट कर रहा है। तो ये जो खबरें पिछले हफ्ते के एंड में थी, ये थ्रू द वीकेंड भी हमने आती हुई देखी हैं और यहां से चिंता अभी भी बनी हुई है। रशिया और बेलारूस के बीच में एक मिलिट्री ड्रिल थी जो कल खत्म होने वाली थी, अब इस ड्रिल को भी एक्सटेंड कर दिया गया है और साथ ही भारत ने भी एक वार्निंग भेजी है अपने सारे नॉन एसेंशियल स्टाफ को यूक्रेन छोड़ने के लिए कहा गया है। तो सिचुएशन अभी सुधरी नहीं है, इनफैक्ट दोनों तरह की खबरें अभी भी यहां पर आपको आती हुई दिख रही हैं। अब इसका इंपैक्ट हमने देखा Global Markets में पड़ा है। आज सुबह जो आप सारी कमजोरियां बता रही थी वो इसी का इंपैक्ट है। हमने देखा कि फ्राइडे को अमेरिकी बाजारों में भी भारी गिरावट हुई। फ्यूचर जब बाजार बंद हुए थे तब डेढ़ सौ पॉइंट्स ऊपर थे, उसके सामने डाउ करीब सवा दो सौ अंक लुढ़का, नैस्डैक में सवा परसेंट की गिरावट आपने देखी, बॉन्ड यील्ड 1.9% तक फिसली थी, अब थोड़ी बढ़ी हुई है। इसके अलावा दो और फैक्टर्स थे, तो रशिया यूक्रेन की टेंशन तो थी जिसकी वजह से अमेरिकी बाजार फिसले, पर क्योंकि आज अमेरिकी बाजार बंद है तो लंबे वीकेंड की वजह से भी काफी निवेशकों ने अपनी पोजीशन हल्की करी, थोड़े वॉल्यूम्स भी कम थे और इसके साथ ही मंथली एफएनओ एक्सपायरी भी थी अमेरिकी मार्केट्स में, जिसकी वजह से वॉलेटिलिटी आपने बढ़ती हुई देखी। तो तीन फैक्टर्स थे जिसकी वजह से अमेरिकी बाजारों में आपने गिरावट के साथ trade देखा। बैंक्स, आईटी, एनर्जी, यहीं पर आपने सबसे बड़ी गिरावट देखी थी और इंटेल का शेयर पांच परसेंट टूटा क्योंकि बोफा ने अंडर परफॉर्म रेटिंग यहां पर दी है। तो कुछ फैक्टर्स थे जिसकी वजह से अमेरिकी बाजारों में दबाव रहा। थ्रू द वीक अगर आप देखें तो डेढ़ परसेंट एस एंड पी फाइव हंड्रेड फिसला था, डाउ दो परसेंट नीचे था और नैस्डैक भी लगभग पौने दो परसेंट फिसल कर ही बंद हुआ। यूरोप के बाजारों में भी हमने सुस्ती देखी थी फ्राइडे के सेशन को, आधे से डेढ़ परसेंट की। रशिया के बाजार उस दिन तीन से चार परसेंट फिसले थे, इसी खबर के दम पर वहां पर भी एक्शन चल रहा था।
आ, अच्छी बात यह है कि पिछले हफ्ते तेल के दाम थोड़े कूल ऑफ हुए थे। इनफैक्ट सात हफ्तों के बाद पहली बार हमने वीकली गिरावट देखी थी। हालांकि आज सुबह फिर से थोड़ा एक्शन बन रहा है, 93-94 के बीच ब्रेंट आपको दिखेगा। सोना भी 1900 डॉलर के आसपास ही है। तो ओवरऑल नेहा, जो पिछले हफ्ते की रशिया यूक्रेन की टेंशन बनी हुई थी वो अभी भी आपको बनी हुई दिख रही है और इसी पर बाजार का सबसे बड़ा फोकस है। इसके अलावा आ, कुछ अहम नतीजे आएंगे यूएस में, होम डेपो, एचएसबीसी, बार्कलेज, मॉडर्ना जैसी कंपनीज के, और कंज्यूमर सेंटिमेंट और होम सेल्स डेटा भी आएगा, तो इस पर भी बाजार थोड़ा रिएक्ट कर सकते हैं।
चलिए, तो सार यही निकल के आ रहा है कि यूएस यूक्रेन का जो तनाव है उस पर अब पूरी तरह से दुनिया भर के बाजारों को नजर रखने की जरूरत है। शुक्रिया दीपांशु हमारे साथ जुड़ने के लिए, वो ग्लोबल अपडेट्स रखने के लिए।